जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, अब फ्लिपकार्ट भी आ गया है यूपीआई पेमेंट गेटवे पे। जी हाँ, फ्लिपकार्ट का खुद का यूपीआई चालू हो गया है और ये पेमेंट आप खटाखट कर सकते हैं इंस्टेंट पेमेंट के थ्रू। सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि फ्लिपकार्ट पे जब आप शॉपिंग करते हैं तो आपने देखा होगा कि पेमेंट के लिए रीडायरेक्ट करता है किसी ना किसी दूसरे यूपीआई पे, जैसे फोन पे पे, पेटीएम पे या किसी दूसरे यूपीआई पेमेंट गेटवे पे, या फिर आप डेबिट कार्ड ऐड करते हैं या क्रेडिट कार्ड ऐड करते हैं और इसके थ्रू आप पेमेंट करते हैं। ये सारा झंझट अब खत्म। फ्लिपकार्ट का यूपीआई आपने एक्टिवेट कर लिया, इंस्टेंट पेमेंट होगा, क्योंकि आप शॉपिंग भी फ्लिपकार्ट पे कर रहे हैं और पेमेंट भी फ्लिपकार्ट के यूपीआई से कर रहे हैं। One click instant payment. और मजे की बात, जितनी तेजी से ये इंस्टेंट पेमेंट होकर आपका शॉपिंग हो जाएगा, उतनी ही तेजी से आपका refund भी होगा। जी हाँ, आप जानते होंगे कि जब यूपीआई के थ्रू आप पेमेंट करते हैं तो refund के सिचुएशन में भी instant refund होता है। मजे की बात यह है कि जब ये फ्लिपकार्ट का खुद का यूपीआई होगा और किसी वजह से अगर आपको प्रोडक्ट रिटर्न करना है और उसका refund लेना है, तो वो जैसे ही आपका रिटर्न अप्रूवल हो जाएगा, refund भी इंस्टेंट आ जाएगा। ये तो हो गए दो बेनिफिट। तीसरा बेनिफिट, फ्लिपकार्ट ने चूंकि टाई अप किया है एक्सिस बैंक के साथ, एक्सिस बैंक अपना क्रेडिट कार्ड भी साथ में दे रहा है, तो अब ये क्रेडिट कार्ड आपको किसी और यूपीआई पे ऐड करने की जरूरत नहीं और वहां से पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। फ्लिपकार्ट का ऐप है जहां से आप शॉपिंग कर रहे हैं, फ्लिपकार्ट का खुद का यूपीआई है जहां से आप पेमेंट करेंगे, और फ्लिपकार्ट का खुद का क्रेडिट कार्ड होगा एक्सिस बैंक के थ्रू जिसे आप ऐड करके रख सकते हैं। यानी कि तीनों ही एक ही प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है, इसको आपको कहीं से और पेमेंट ट्रांसफर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यानी कि क्रेडिट कार्ड आपने ऐड कर दिया फ्लिपकार्ट के यूपीआई में एक्सिस बैंक का, और पेमेंट भी वहीं से कर दिया। 45 दिन का आपको साइकिल भी मिल जाएगा पेमेंट करने के लिए। तो आइए अब फटाफट जानते हैं कि फ्लिपकार्ट का यूपीआई आप एक्टिवेट कैसे करेंगे। बहुत सिंपल है, आप इसके होम पेज पे जाएं, यानी कि फ्लिपकार्ट का होम पेज ओपन कीजिए। देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे। अभी तो फिलहाल ऊपर में बैनर ही आ रहा है, एक बैनर आ रहा है फ्लिपकार्ट यूपीआई, आप देख सकते हैं। इस बैनर पे आप क्लिक करके भी एक्टिवेट कर सकते हैं, या फिर आप देखिए ठीक बगल में लेफ्ट हैंड साइड पे स्कैन का ऑप्शन दिया हुआ है। किसी भी क्यूआर कोड का स्कैन कीजिए, जैसे स्कैन करेंगे वहां पे ऑप्शन आ जाएगा पेमेंट के लिए। आप अमाउंट फील करेंगे और साथ में अकाउंट को एक्टिवेट करेंगे। अकाउंट को कैसे एक्टिवेट करेंगे, आपको यहाँ पे आप तो बैंक का कोई डेबिट कार्ड ऐड करना पड़ेगा या फिर कोई क्रेडिट कार्ड ऐड करना पड़ेगा। ये रहे डेबिट कार्ड के लिस्ट, जिसमें SBI, ICICI, HDFC जैसे टॉप बैंक्स तो हैं ही, साथ में क्रेडिट कार्ड के ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं। आप अपनी मर्जी के जो भी बैंक है उसको आप ऐड कर सकते हैं। एक सर्च करके मैं आपको दिखाता हूं। फॉर एग्जांपल मैं सर्च करता हूं बैंक ऑफ बड़ौदा। ये देखिए मैंने सर्च किया और बैंक ऑफ बड़ौदा अवेलेबल है। इसी तरीके से आप अपनी मर्जी का कोई सा भी बैंक अकाउंट इसमें ऐड कर सकते हैं और इसे एक्टिवेट कर सकते हैं। कैसे एक्टिवेट होगा, ऐड करेंगे तो एक SMS send होगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, जिस बैंक को आप इसमें ऐड करना चाहते हैं वो OTP डालेंगे, कंफर्म करेंगे, हो गया रजिस्टर्ड। ऐसे यूपीआई रजिस्टर्ड होता है, बहुत सिंपल सा स्टेप है। ये तो हो गया स्कैन करके ऐड करने का तरीका। दूसरा तरीका जो मैंने पहले बताया, ऊपर बैनर में दिया हुआ है, बैनर को आप क्लिक कीजिए। बैनर को क्लिक करेंगे वो भी वापस से आपको रिडायरेक्ट करके उसी पोजीशन पे लेके जाएगा और यहाँ से आप यूपीआई एक्टिवेट कर सकते हैं। तो फटाफट से फ्लिपकार्ट का यूपीआई पेमेंट गेटवे रजिस्टर्ड कीजिए और हो जाइए इंस्टेंट पेमेंट गेटवे के एक माहिर कलाकार। मेरे चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, इससे ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस आपको फटाफट मिलते रहेंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक भी कीजिएगा, इससे मुझे प्रोत्साहन मिलता है, और इसे उन लोगों से शेयर कीजिए जिनको इस तरह के वीडियोस की जरूरत है। मिलते हैं ऐसे ही बेहतरीन वीडियो में एक बार फिर से, तब तक के लिए आपको नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।